नरेंद्र मोदी दोबारा भारत के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। पिछली बार उनके शपथ ग्रहण समारोह में सार्क देशों के राष्ट्राध्यक्षों को न्यौता दिया गया था, लेकिन इस बार बिम्स्टेक समूह के नेता उनके शपथ ग्रहण समारोह में शिरकत करेंगे। बिम्स्टेक बंगाल की खाड़ी से जुड़े देशों का समूह है। भारत के अलावा बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार, भूटान, थाईलैंड इसके सदस्य देश हैं। पाकिस्तान और चीन इसमें शामिल नहीं है, लेकिन इस चुनाव में एक चीन ने भारत के साथ रिश्तों को और बेहतर बनाने की दिशा में अपनी तरफ से एक कदम बढ़ाया है। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी को जब भारी जीत मिलती नजर आ रही थी तो चुनाव के अंतिम नतीजे आने से पहले ही चीन के राष्ट्रपति xi jinping ने प्रोटोकॉल तोड़ते हुए नरेंद्र मोदी की को जीत की बधाई दे दी और कहा कि यह विदेश नीति के नए युग की शुरुआत का संकेत था। इससे कुछ हफ्ते पहले ही जैश ए मोहम्मद के मुखिया मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी सूची में शामिल करने का भी चीन ने विरोध नहीं किया था। भारत पिछले 10 साल से इसकी मांग कर रहा था, लेकिन चीन के विरोध की वजह से ये हो नहीं पा रहा था। और नरेंद्र मोदी जब 2014 में प्रधानमंत्री बने थे तो चीन के राष्ट्रपति xi jinping ने भारत का दौरा किया था। ये तब पहली बार हुआ था जब भारत के प्रधानमंत्री ने दिल्ली के बाहर अहमदाबाद में किसी राष्ट्राध्यक्ष का स्वागत किया था। दोनों देशों के संबंध सुधर ही रहे थे कि जून 2017 में डोकलाम के मुद्दे पर दोनों देशों के बीच तनाव पैदा हो गया, जो कई महीनों तक जारी रहा। फिर दोनों देशों ने अपनी अपनी सेनाएं पीछे हटाई, संबंध सामान्य हुए। अब एक बार फिर मोदी देश के प्रधानमंत्री बन रहे हैं और उनकी स्थिति पहले से काफी मजबूत है। ऐसे में सवाल उठता है कि अपने से 5 गुनी बड़ी अर्थव्यवस्था वाले चीन के साथ उनके रिश्ते आने वाले समय में कैसे रहेंगे। और यही बताने के लिए इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है भारत और चीन मामलों के जानकार और जेएनयू के प्रोफेसर स्वर्ण सिंह। आ, प्रोफेसर स्वर्ण सिंह, सवाल यह है कि अभी थोड़े दिनों पहले ही चुनाव के पहले से थोड़ी बहुत रिश्तों में करीबियां दिखने लगी हैं। कुछ बातें चीन ने ऐसी की जो भारत के पक्ष में जा रही हैं। आज जब मोदी सरकार दोबारा सत्ता में है तो आपको क्या लगता है इस बार के रिश्ते पिछली बार से किस तरह अलग होंगे?
मुझे लगता है वही रिश्ते लगातार बने रहेंगे और उसमें एक यथार्थवाद दृष्टिकोण नज़र आता है दोनों नेताओं में। उनका तालमेल ना केवल अच्छा है पर उसका आप देखें वो अक्सर प्रदर्शन करते हैं कि हमारा तालमेल अच्छा है, ये पूरे विश्व को पता होना चाहिए। उसी के चलते ये व्यवहारिक जो दृष्टिकोण है उसके साथ साथ आप देखें कि प्रधानमंत्री मोदी पांच बार चीन गए हैं पिछले पाँच सालों में और वहाँ के राष्ट्रपति दो बार भारत आए हैं। भारत के प्रधानमंत्री के इतने शिखर वार्ता शायद किसी और नेता के साथ नहीं हुए और नतीजा ये है कि हमारा व्यापार बढ़ा है। दस साल तक करीब सत्तर करोड़ डॉलर तक रुका हुआ था, अब ऑलमोस्ट सौ करोड़ डॉलर पहुंचने वाला है और वैसे ही निवेश भी बढ़ा है।
तो इसी पर मेरा ये भी सवाल था कि जब इतना फायदा एक दूसरे के साथ हो सकता है तो तनाव की बजाय क्या ये दोनों देश साथ नहीं आ सकते ताकि इनका भी भला हो और अमेरिका जैसी महाशक्ति को ये चुनौती भी दे सकें साथ आकर?
दोनों ही बहुत तेज़ी से प्रगतिशील बदलते हुए समाज हैं और बहुत बड़े समाज हैं।
और बहुत बड़ी सभ्यताएं भी हैं, इसलिए उनके दृष्टिकोण में बहुत से रंग नज़र आते हैं। उसमें कभी-कभी तनाव भी आता है, कभी-कभी दोस्ती के संबंध भी नज़र आते हैं सामने। तो उनका तालमेल खासकर आप देखें कि वुहान में जो उनका शिखर सम्मेलन हुआ था उसके बाद बहुत सुधार उसमें आया है, आपसी समझ बढ़ी है दोनों तरफ से। अब दोनों ही कोशिश करते हैं कि डैमेज लिमिटेशन की ओर उनका ध्यान रहना चाहिए कि हम, हम एक दूसरे का नुकसान ना करें।
लेकिन इसमें सबसे बड़ी चुनौती ये है कि कई देश जो पहले भारत के साथ थे अब वो चीन के करीब ही नजर आते हैं। चीन की इस विस्तारवादी नीति से भारत कैसे निपटेगा?
देखिए, चीन का पिछले 40 वर्षों में जिस तरह से उदय हुआ है, उत्थान हुआ है, उसके चलते इतना उनके पास आज पैसा है, इतना फैक्ट्रीज वहाँ प्रोड्यूस करती हैं, इतनी ज़्यादा उनके कामगार वहाँ हैं कि उनको आज ये मजबूरी है कि वो बाहर जाकर निवेश करें, क्योंकि चीन में 40 साल तक उन्होंने निवेश करवाया है पूरे विश्व से। तो ये मजबूरी के चलते उनको दूसरे देशों में जाना पड़ रहा है। पर भारत की नीति में वहाँ भी बहुत अच्छा बदलाव आया है कि हम ना केवल निवेश में उलझना चाहते हैं चीन के साथ, पर भारत के प्रधानमंत्री अब यहाँ भी जाते हैं, वहाँ मंदिरों और सभ्यता संस्कृति के साथ जुड़ते हैं। नेपाल जाते हैं तो आप देखेंगे जनकपुर जाते हैं, फिर वो मुक्ति, मुक्ति तीन मंदिरों में जाते हैं बेसिकली, और वैसे ही वो श्रीलंका में जाकर बुद्धिज़्म की बात करते हैं। तो हमारा जो जुड़ाव है हमारे पड़ोसी देशों के साथ वो कितना चीन से अलग है, इसकी पूरी कोशिश हम करते हैं ताकि केवल निवेश पर हमारा आपसी में आपस में एक तरह से कंपटीशन ना बना रहे।
बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी बातचीत के लिए।